कबीरा जब हम पैदा हुए, जग हंसा हम रोए, ऐसी करनी कर चलें हम हंसे जग रोए। कबीरदास जी कहते हैं कि जब हम इस दुनिया में आए तो सारा संसार हंस रहा था और हम रो रहे थे। क्यों ना ऐसा काम करके जाएं इस दुनिया से कि हम यहां से हंसते हुए जाएं और लोग हमें याद करके रोएं। जो लोग साधना मार्ग में अधीरता का परिचय देते हैं उनके लिए कबीरदास जी कहते हैं, धीरे धीरे रे मना धीरे सब कुछ होए, माली सींचे सौ घड़ा ऋतु आए फल होए। यानी कि मन में धीरज रखने से ही सब कुछ होता है। अगर कोई माली किसी पेड़ को सौ घड़े पानी से सींचने लगे तब भी फल तो ऋतु आने पर ही आएगा। ईश्वर को खोजने के विषय में कबीरदास जी कहते हैं, जिन खोजा तिन पाइयां गहरे पानी पैठ, मैं बुपरा बूढ़न डरा राह किनारे बैठ। अर्थात जो प्रयत्न करते हैं वो कुछ ना कुछ वैसे ही पा लेते हैं। जैसे कोई मेहनत करने वाला गोताखोर गहरे पानी में जाता है और कुछ लेकर ही आता है। वहीं कुछ लोग जो डूबने के भय से किनारे पर ही बैठे रहते हैं उन्हें कुछ नहीं मिलता। यानी साधना मार्ग पर किसी प्रकार के भय का त्याग कर निर्भीक भाव से साधना की गहराई में उतरना चाहिए। मनुष्य जन्म के विषय में कबीर जी कहते हैं, दुर्लभ मानुष जन्म है देह न बारंबार, तरवर ज्यों पत्ता झड़े बहुरी लगे न डार। अर्थात इस संसार में मनुष्य का जन्म मुश्किल से मिलता है। यह मानव शरीर उसी तरह बार बार नहीं मिलता जैसे वृक्ष से पत्ता झड़ जाए तो दोबारा डाल पर नहीं लगता। मनुष्य का संसार के प्रति क्या व्यवहार होना चाहिए, कैसा होना चाहिए, लोगों से व्यवहार करते वक्त किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, इसके विषय में कबीर कहते हैं, कबीरा खड़ा बाजार में सबकी मांगे खैर, ना काहू से दोस्ती ना काहू से बैर। बोली एक अनमोल है जो कोई बोले जानी, हिये तराजू तौल के तब मुख बाहर आनी। समय की उपयोगिता के विषय में कबीर जी कहते हैं, रात गंवाई सोए के दिवस गंवाया खाए, हीरा जन्म अनमोल सा कौड़ी बदले जाए। अर्थात सोने जागने और खाने के सिवा जीवन में यदि कुछ भी सार्थक नहीं किया तो क्या किया।
जो जीवन हीरे जैसा मूल्यवान हो सकता था उसे तुमने कौड़ियों के भाव बिता दिया। ईश्वर के मार्ग में अग्रसर होने के विषय में और इसमें आने वाली कठिनाइयों के विषय में कबीर जी कहते हैं, मन के हारे हार है, मन के जीते जीत, कहे कबीर मन पाइया मन की ही परतीत। अर्थात जय पराजय सब मन की भावनाएं ही तो हैं। ईश्वर को मन में विश्वास से प्राप्त किया जा सकता है। यदि प्राप्ति का भरोसा ही नहीं तो उसे कैसे पा सकेंगे। जब मैं था तब हरि नहीं, जब हरि है तब मैं नहीं, प्रेम गली अति सांकरी, जामे दो न समाई। अर्थात जब तक मुझ में अहंकार था तब तक परमात्मा का प्रवेश ना हो सका, और जब अहंकार मिटा, मैं मिटा, तो परमात्मा स्वयं ही आ गया। वे कहते हैं कि प्रेम की गली बहुत सकरी है, बहुत पतली है, और इसमें या तो अहम रह सकता है या परमात्मा, यानी कि परमात्मा की प्राप्ति के लिए अहम का विसर्जन आवश्यक है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रवि। आपका स्वागत है हमारे चैनल Aayaam India में। सिद्धों की परंपरा में आज हम बात करेंगे संत कबीर की। ऐसा मानते हैं कि संत कबीर का जन्म चौदहवीं शताब्दी के मध्य में हुआ और कहते हैं कि वे लहर तारा तालाब में कमल के पत्ते पर पड़े हुए पाए गए। उनको जन्म देने वाले माँ बाप के विषय में कोई प्रमाणिक जानकारी उपलब्ध नहीं है, परंतु एक बात पर आम सहमति है कि उनका पालन पोषण करने वाले माँ और पिता का नाम नीमा और नीरू था। ये एक मुस्लिम परिवार था और कबीर के पिता पेशे से जुलाहे थे, यानी कि कपड़ा बुनने वाले। आगे चलकर कबीर का विवाह हुआ और उनको एक पुत्र और एक पुत्री हुई। संत कबीर की व्यवहारिकता और आत्मज्ञान के संदर्भ में कई कहानियां प्रचलित हैं। इनमें से कुछ कहानियां मैं आपके साथ साझा करूंगा। कबीर बहुत लंबे समय तक गुरु के बिना ही रहे। वे उस समय के मशहूर संत रामानंद जी से दीक्षा लेना चाहते थे, परंतु कबीर एक मुस्लिम थे और रामानंद एक ब्राह्मण, इसलिए दीक्षा मिल पाने की संभावना ना के बराबर थी। जिस स्थान पर रामानंद ब्रह्म मुहूर्त में स्नान करने जाते थे, कबीर वहां जाकर सीढ़ियों पर लेट गए। अंधेरा होने के कारण रामानंद कबीर को देख ना सके और उनका पांव कबीर की छाती पर पड़ गया और अचानक ही अवाक रह जाने के कारण उनके मुख से सहसा ही राम राम निकल गया। कबीर ने इसे ही अपना दीक्षा मंत्र मान लिया और गुरु के पांव पकड़ उन्होंने रामानंद जी से स्वयं को शिष्य रूप में स्वीकार करने की प्रार्थना की। रामानंद जी ने प्रभावित हो कबीर को शिष्य के रूप में स्वीकार किया। कहते हैं कि संत कबीर और तुलसीदास समकालिक थे। तुलसीदास जी को कबीर की बढ़ती हुई लोकप्रियता के विषय में जानकारी मिली तो उन्होंने निर्णय लिया कि वो कबीर से मिलने जाएंगे। वे कबीर से मिलने के लिए पहुंचे। जो रास्ता कबीर की झोपड़ी तक जाता था उसके दोनों ओर कसाईयों की दुकानें थीं और वहां कटे हुए जानवर टंगे थे। तुलसीदास एक सात्विक ब्राह्मण थे। वे इस सब से काफी विचलित हुए। जब वे कबीर की झोपड़ी में पहुंचे तब उन्हें खाट पर बिठाया गया। संत कबीर रसोई से निकले और सत्संग करने जा रहे थे। तुलसीदास जी से रहा नहीं गया और उन्होंने कबीर से पूछा कि आप एक मशहूर कवि हैं और एक महान संत हैं, आप ऐसी जगह पर कैसे रहते हैं जहां पर बूचड़ खाने हैं? तब कबीरदास जी ने कहा, कबीर का घर बाजार में गलकटियों के पास, करेगा सो भरेगा, तू क्यों होवे उदास। यानी कि कबीर का घर बूचड़ खाने के पास है तो क्या हुआ, जो जैसा करेगा वो वैसा भरेगा। जिसने कुछ किया ही नहीं उसे भय किस बात का। तुलसीदास जी इस बात से बहुत प्रभावित हुए। एक बार एक मोहम्मडन फकीर जिसने कबीर का नाम सुना हुआ था वह कबीर से मिलने गया। कबीर ने अपने दरवाजे पर एक तगड़ा सा सुअर बांध दिया। फकीर ने सुअर को दरवाजे पर बंधा देख कबीर की झोपड़ी में प्रवेश नहीं किया और वे उल्टे पांव ही वापस लौटने लगा। तभी कबीर ने उसे आवाज दी और कहा, हे फकीर, तुम अब क्यों वापस जा रहे हो? मैंने तो गंदा सुअर अपने दरवाजे पर बांधा हुआ है, मगर तुमने क्रोध, घमंड, लालच और ईर्ष्या जैसी गंदगी को अपने दिल में बांध के रखा है, उसका क्या? फकीर का सिर शर्म से झुक गया। उसने कबीर जी से माफी मांगी और वह कबीर का शिष्य बन गया। एक बार कबीर के घर बहुत सारे लोग एकत्रित हो गए। कबीर की एक आदत थी कि जो भी लोग ईश्वर का भजन करते थे कबीर उन्हें भोजन जरूर कराते थे, परंतु आज उनके घर में लोगों को भोजन कराने के लिए कुछ भी नहीं था। उन्हें अगली सुबह तक सारा इंतजाम करना था। कबीर और उनके पुत्र ने एक दुकानदार के यहां दीवार में एक छेद बनाया और कबीर ने अपने पुत्र से कहा कि उतना ही सामान निकालना जितना लोगों के भोजन के लिए आवश्यक हो।
कबीर के पुत्र को यह चिंता थी कि कहीं ऐसा ना हो कि उनके जाने के बाद कोई और दुकानदार के यहां बचा हुआ सामान और पैसा चोरी करके ले जाए। कबीर के पुत्र दुकानदार को आवाज लगाकर बाहर उसी छेद से निकलने लगे जिससे भीतर प्रवेश किया था, परंतु वे छेद में ही अटक गए और पीछे से दुकानदार ने उनके पैर पकड़ लिए। कबीर के पुत्र ने कबीर से कहा कि पिताजी, अगर हम पकड़े गए तो यह चोरी की बात सबको पता चल जाएगी और जब हमारे मेहमानों को यह पता लगेगा तो उन्हें बुरा लगेगा। एक काम करिए, आप मेरा सिर काट के ले जाइए। कबीर ने ऐसा ही किया। जब कबीर बेटे का कटा हुआ सिर ले घर पहुंचे तो उनकी पत्नी ने कुछ नहीं कहा और बेटे का कटा हुआ सिर संभाल कर रख दिया और अपना काम करने लगी। अगली सुबह कबीर और उनकी पत्नी ने घर आए मेहमान ज्ञानदेव और नामदेव, साथ ही उनके अनुयायियों को भोजन कराया और सेवा सत्कार किया। अगली सुबह कबीर और उनकी पत्नी ने घर आए मेहमान संत ज्ञानदेव, नामदेव और उनके अनुयायियों को भोजन कराया और सेवा सत्कार किया। ज्ञानदेव और नामदेव उनके सत्कार से बहुत प्रसन्न हुए। शाम को कबीर के साथ जब वे बाजार गए तब उनके साथ भजन मंडली भी थी। रास्ते में उन्होंने एक बिना सिर का शरीर खंबे में लटका हुआ देखा। दरअसल जिस दुकानदार के घर चोरी हुई थी उसने कबीर के बेटे कमाल का धड़ एक खंबे में लटका दिया, इस उम्मीद में कि जिसके भी परिवार का यह व्यक्ति होगा वह उसे लेने जरूर आएगा। जैसे ही ज्ञानदेव और नामदेव उस बचे हुए शरीर के पास से गुजरे, वैसे ही उसने हाथ जोड़े और भजन की ताल पर हाथ हिलाने लगा। जब संतों ने कबीर से इस विषय में पूछा तो कबीर ने आंखों में आंसू लिए हुए कहा कि यह विष्णु का भक्त है। इसके शरीर में जो प्राण शेष है वो सिर्फ इसलिए है कि आपको सुन सके, आपको देख सके। ज्ञानदेव जी ने अपनी दृष्टि से देखा, यानी कि अपनी दिव्य दृष्टि से देखा तो जान गए कि ये कबीर का ही पुत्र है। उन्होंने कबीर के पुत्र कमाल का सिर मंगवाया और उसे पुनर्जीवित किया। कमाल ने जीवित होते ही संतों के चरण स्पर्श किए। एक बार कुछ साधु कबीर दास जी के घर आए। कबीर ने उनका स्वागत किया और भोजन करने के लिए रोक लिया। कबीर ने अपनी पत्नी से भोजन तैयार करने के लिए कहा। पत्नी ने बताया कि घर पर कुछ भी नहीं है। कबीर ने कहा, मुझे कुछ नहीं मालूम, कैसे भी भोजन का इंतजाम करो। घर में पैसा था नहीं। शाम हो चुकी थी, लगभग सभी दुकानें बंद हो गई थी। एक दुकानदार ने एक शर्त पर मदद करने की पेशकश की उसने कबीर की पत्नी लोई से अपना स्त्रीत्व उसे सौंपने को कहा। लोई ने कहा कि वो रात को उसके घर आएंगी। संतों की सेवा का इंतजाम हो गया। लोई ने कबीर को दुकानदार से किए गए वादे की बात बताई। कबीर स्वयं ही अपनी पत्नी को लेकर आंधी तूफान में उस सेठ के घर गए और पत्नी का बाहर ही इंतजार करने लगे। सेठ इस बात से काफी प्रभावित हुआ कि इतने तूफान और बारिश में भी लोई ने अपना वादा पूरा किया, परंतु जब उसे पता चला कि कबीर स्वयं अपनी पत्नी को लेकर आए हैं तो उसका हृदय परिवर्तित हो गया और वो आत्मग्लानि से भर उठा। उसने कबीर और उनकी पत्नी से क्षमा मांगी और कबीर दास जी का हमेशा के लिए भक्त बन गया। काशी नरेश बीर सिंह कबीर का बहुत सम्मान करते थे। जब भी कबीर उनके पास जाते, वह स्वयं गद्दी से नीचे बैठते और कबीर को ऊपर बिठाते। एक दिन कबीर ने उनकी परीक्षा लेने की सोची। कबीर एक दिन बाजार में रविदास के साथ निकले और उनकी एक शिष्या, जो कि पहले वैश्या थी, वो भी उनके साथ थी। कबीर जी दो बोतलों में रंगीन पानी लिए हुए थे, जो कि दिखने में शराब जैसा था। खबर राजा तक पहुंची और कबीर इसी हालत में राजा तक पहुंच गए। कबीर को इस हाल में देखकर राजा की श्रद्धा डगमगा गई और वे आसन से नहीं उठे। तभी कबीर ने अपने पैरों के पास ही बोतलें तोड़ दी। राजा समझ गए कि यह शराब नहीं कुछ और है, क्योंकि शराबी शराब की एक बूंद भी बर्बाद नहीं करता। उन्होंने रविदास से पूछा कि ये क्या है। रविदास जी ने कहा, महाराज, जगन्नाथ मंदिर में आग लग गई है और कबीर बोतलों के पानी से उसे बुझा रहे हैं। राजा ने दूत भेजकर जब पता लगवाया तो मंदिर में आग लगने की घटना सत्य निकली। राजा की श्रद्धा कबीर जी में पूर्ण व्रत स्थित हो गई। कबीर के गुरु रामानंद नियमित रूप से भगवान श्री राम की पूजा करते थे। एक दिन रामानंद पर्दे की आड़ में भगवान राम की मानसिक पूजा कर रहे थे। उन्होंने भगवान को सीधे मुकुट पहना दिया और माला डालना भूल गए। माला की गोलाई छोटी थी, अब मुकुट उतारकर माला पहनाना उचित नहीं था। रामानंद जी बड़ी दुविधा में थे। तभी बाहर बैठे कबीर ने रामानंद जी से कहा, गुरुजी, माला की गांठ खोलकर फिर गले में पहना दीजिए। रामानंद भौचक्के रह गए कि कबीर को कैसे पता चला कि मेरे मन में क्या चल रहा है। उन्होंने अपने भक्तों को बुला पर्दा हटवा दिया। आखिर कबीर से छुपा ही क्या था जो पर्दा लगाकर रखा जाए।
एक बार कबीर के पास एक व्यक्ति आया। उसने कबीर से प्रार्थना की कि आप मुझे भगवान के दर्शन करवा दीजिए। कबीर ने उसे ढेर सारा सामान लाने को कहा। उस व्यक्ति के धन का एक बड़ा हिस्सा इसमें खर्च हो गया। एक बड़ा समारोह किया गया। सभी बड़े खुश थे कि इस व्यक्ति को भगवान के दर्शन होंगे, जिसमें इस व्यक्ति के रिश्तेदार भी शामिल थे। सभी लोगों के लिए स्वादिष्ट भोजन तैयार कराया गया। धीरे धीरे वक्त बीतने लगा। दोपहर हो गई, शाम हो गई। लोगों के सब्र का बांध टूटने लगा। लोग भूखे थे और सामने स्वादिष्ट भोजन तैयार रखा था, परंतु जब तक भगवान के दर्शन इस व्यक्ति को नहीं हो जाते, कोई भी भोजन नहीं कर सकता था। लोग कबीर को कोस रहे थे कि इसने बेवकूफ बनाया है। तभी रसोई के स्थान पर एक भैंसा घुस आया और उसने रसोई का सारा भोजन और सामान तहस नहस कर दिया। लोग बहुत क्रोधित हुए और भैंसे को घेर कर लाठी डंडों से बहुत मारा। भैंसा लहूलुहान हो गया और वहां से अपनी जान बचाकर भागा। लोग जब उसके पीछे गए तो देखा कबीर उसे पकड़कर रो रहे हैं और कह रहे थे, मालिक, इतना कष्ट तो तुम्हें तब भी नहीं हुआ जब तुम राम बन आए और रावण का वध किया, जब तुम कृष्ण बन के आए और कंस को मारा। तब लोगों को समझ आया कि भगवान वहां किस रूप में आए थे और सभी का हृदय द्रवित हो गया। कहते हैं कि कबीर जी ने जब शरीर छोड़ा तब हिंदू और मुसलमान आपस में कबीर का शरीर लेने के लिए झगड़ने लगे। वे कबीर जी के शरीर का अंतिम संस्कार अपने अपने तरीके से करना चाहते थे, मगर कबीर दास जी का शरीर वहां से गायब हो गया और वहां ताजे फूल बचे। हिंदू मुसलमानों ने ये फूल आधे आधे बांट लिए और अपने अपने रिवाज से संस्कार किया। कबीरदास जी ने कहा था, ये तन विष की बेलरी, गुरु अमृत की खान, शीश दिए जो गुरु मिले तो भी सस्ता जान। इस शरीर में काम, क्रोध, लोभ, मद, मोह, अहंकार, राग, द्वेष, ईर्ष्या, घृणा जहर के रूप में भरा हुआ है। गुरु आपको इस जहर से मुक्त कराता है, अमृत पान कराता है। इसलिए अगर शीश देकर भी गुरु मिल जाए तो झिझकना नहीं चाहिए। महाशक्ति आपकी रक्षा करें, आपके जीवन में शुभता हो, यही मेरी ईश्वर से प्रार्थना है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, आध्यात्मिक मार्ग में प्रेरित करने के लिए हमने दो वीडियोस बनाए थे, अजपा जप और अजपा जप पार्ट टू।
यदि आपने इन्हें नहीं देखा तो हमारे चैनल Aayaam India पर इन्हें देखें और यदि इस साधना के विषय में आप कोई जानकारी चाहते हैं तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। हमारा नंबर स्क्रीन पर दिया हुआ है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।